नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में प्रश्न एक का भाग चार का हल करेंगे। इससे पहले भाग एक, दो और तीन नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाके देख सकते हैं। तो देखिए इसको हल करते हैं। देखिए इसको बोल देते हैं समीकरण एक और इसको बोल देते हैं समीकरण दो। देखिए प्रश्न में क्या कर रहा है, विलोपन तथा प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। तो देखिए दोनों विधि से इसको हल करेंगे। देखिए विलोपन विधि से हल करने के लिए कोई एक चर, ठीक है, यानी x या y दोनों में से किसी एक चर को विलुप्त करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए किसी एक चर का गुणांक बराबर करना है। तो देखिए समीकरण एक को छह से गुना करेंगे और समीकरण दो को तीन से गुना करेंगे। देखिए समीकरण एक को छह से तथा समीकरण दो को तीन से गुना करने पर, देखिए देखिए इसको छह से गुना करेंगे। देखिए x बट्टा दो गुना छः, ठीक है, और देखिए इसको भी छः से गुना करेंगे और देखिए इसको भी छः से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा। देखिए दो तीन छः ये कट जाएगा, ठीक है, तो ये तीन एक्स हो जाएगा। और यहाँ से देखिए ये कट जाएगा तीन दूनी छः, ये दो दूनी कितना हो जाएगा, दो दूनी चार वाई, और ये माइनस छः, इसको गुना करेंगे छः से माइनस एक को, तो ये छः हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए समीकरण एक को छः से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर माइनस छः, ठीक है। इसको बोल देते हैं समीकरण तीन। देखिए समीकरण दो को तीन से, इसको तीन से गुना करेंगे तो देखिए इसको तीन से गुना करेंगे और y बट्टा तीन, देखिए इसको भी तीन से गुना करेंगे और देखिए तीन, इसको भी तीन से गुना करेंगे। देखिए दोनों तरफ लिखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आपके मन में कंफ्यूजन आ सकता है कि दोनों तरफ आप नहीं लिख रहे हैं, देखिए उससे कोई दिक्कत नहीं, यहाँ समीकरण की बात कर रहे हैं तो देखिए दोनों तरफ है तभी तो समीकरण होगा, एक तरफ होगा तो समीकरण होगा नहीं ना होगा। तो यहाँ समीकरण दो को कह रहे हैं, इसका मतलब ये पूरे की बात हो रहा है, ठीक है। ये नहीं समझना कि दोनों तरफ यहाँ नहीं लिखें, उसे कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए ये हो जाएगा कितना, तीन एक्स, और ये तीन तीन कट जाएगा तो वाई हो गया, और ये तीन तीन नौ, यानी तीन से गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा।
ठीक है, देखिए तीन एक्स माइनस वाई बराबर नौ, इसको बोल देते हैं समीकरण चार। अब देखिए कोई एक चार को काटने के लिए क्या करेंगे, देखिए गुणांक बराबर हो गया तो यहाँ भी प्लस यहाँ भी प्लस, तो क्या करेंगे, घटाएँगे। अगर दोनों का चिन्ह समान रहेगा तो घटाना होता है, ठीक है। और एक अस देखनी, ये प्लस रहता है ये माइनस, तो कट जाता, यानी जोड़ने पर, ठीक है। तो देखिए घटाएँगे इसमें, यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन में समीकरण चार को घटाने पर, घटाने पर देखिए आप चाहे तो समीकरण चार में समीकरण तीन को घटा दें, उससे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। हम यहाँ लिखें, देखिए समीकरण तीन में समीकरण चार को घटाने पर, यानी इसको घटाएँगे। देखिए इसमें कोई भी अगर कंफ्यूजन हो तो एक बार आप उदाहरण ग्यारह, बारह और तेरह देख लें, आपके सभी कंफ्यूजन दूर हो जाएँगे, ठीक है। तो देखिए इसमें घटाएँगे तो ये बायां साइड बायां साइड घटेगा, तो तीन एक्स प्लस चार वाई, यानी इसमें घटाएँगे इसको माइनस तीन एक्स माइनस वाई, और देखिए दाहिना साइड दाहिना साइड घटाएँगे, ठीक है। तो देखिए ये तीन एक्स प्लस चार वाई और ये माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक है। और देखिए ये माइनस छः, ये माइनस नौ, देखिए यहाँ तीन एक्स है, यहाँ प्लस में या माइनस में ये कट जाएगा, ठीक है, यानी विलुप्त हो गया। ये कौन सा विधि, विलोपन विधि, तो एक चार को विलुप्त करना, ये विलुप्त कर दिए। अब देखिए चार एक्स और एक एक्स कितना हो गया, सॉरी चार वाई और एक वाई पाँच वाई, और देखिए नौ छः कितना हो जाएगा, पंद्रह माइनस पंद्रह। देखिए माइनस माइनस जब भी जोड़ते हैं तो चिन्ह माइनस का रहेगा और दोनों जुड़ जाएगा, ठीक है। लेकिन गुना में क्या होता है, अगर माइनस छः गुना माइनस नौ करते हैं तो नौ छः का चौवन, ये प्लस हो जाता, ठीक है। ये गुना में होता है, यहाँ गुना नहीं कर रहे हैं, ये दोनों जोड़ रहे हैं, तो माइनस छः और माइनस नौ जुड़ गया तो कितना हो गया, माइनस पंद्रह, ठीक है। अब देखिए इसको इधर ले आएँगे, बट्टे में पाँच, इसको काटेंगे, देखिए तीन पचे पंद्रह, ठीक है, और ये एक पचे पाँच कट जाएगा, तो y बराबर कितना हो गया, माइनस तीन बट्टा एक, यानी तीन भी लिख सकते हैं, एक से भाग देंगे तो इतने आएगा, तो y का मान कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक है। अब देखिए y का मान, देखिए y का मान समीकरण दो में रखेंगे, आप किसी में भी रख सकते हैं, समीकरण तीन चार किसी में रखेंगे तो मान आ जाएगा, ठीक है। देखिए चलिए समीकरण चार में रख देते हैं, देखिए y का मान समीकरण चार में रखने पर, देखिए ये तीन एक्स और y का मान कितना आया, देखिए इस y के जगह देखिए माइनस तीन रखेंगे, ठीक है, बराबर नौ। देखिए समीकरण चार में रखें, आप तीन में भी रखेंगे तो आंसर आ जाएगा, समीकरण दो में भी रखेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ये तीन एक्स हो गया और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, देखिए माइनस माइनस ये गुना हो रहा है, ब्रैकेट का मतलब गुना या गुना चिन्ह छिपा हुआ रहता है, तो माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो देखिए इसको इधर ले आएंगे तो नौ में तीन घटाएंगे तो तीन एक्स बराबर कितना आ गया छः, ठीक है। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, ये गुना में है तो ये बट्टे में आ जाएगा इधर, ठीक है। तो देखिए तीन दूनी छः कट जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ गया दो, ठीक है। यहाँ लिखेंगे अतः एक्स बराबर दो वाई बराबर माइनस तीन दिए गए समीकरण युग्म का हल है, ठीक है। देखिए x बराबर दो और y बराबर माइनस तीन दिए गए समीकरण युग्म का हल है, ठीक है। यानी देखिए इससे यह समीकरण संतुष्ट हो जाएगा। देखिए अगर x के जगह यहाँ दो रखेंगे तो ये तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, और y के जगह माइनस तीन रखेंगे तो चार तिया कितना हो जाएगा, बारह, माइनस बारह, माइनस बारह में छः घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस छः, तो दोनों तरफ बराबर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ भी देखिए अगर दो रखेंगे x के जगह तो तीन दूनी छः, ठीक है, और यहाँ रखेंगे माइनस तीन तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो छः और तीन कितना हो जाएगा नौ, दोनों तरफ बराबर हो गया, यानी समीकरण युग्म संतुष्ट हो गया, ठीक है। तो इस समीकरण का ये हल हो गया x बराबर दो और y बराबर माइनस तीन। अब देखिए इसको प्रतिस्थापन विधि से हल करेंगे। देखिए समय बचाने के लिए इसको पहले लिख लिए हैं, ठीक है। देखिए इसको थोड़ा समझा देते हैं। देखिए पहले की तरह उसी प्रकार देखिए समीकरण एक को छः से तथा समीकरण दो को तीन से गुना करने पर, ये पहले बता चुके हैं, ये समीकरण तीन इसको बोल दिए, इसको समीकरण चार, ठीक है, यानी समीकरण एक को छः से गुना किए तो इतना प्राप्त हो गया, और समीकरण दो को तीन से गुना किए तो इतना प्राप्त हो गया, ठीक है। अब देखिए समीकरण तीन से, देखिए समीकरण तीन से x का मान इतना निकल गया, ठीक है। अब देखिए x का मान समीकरण चार में रखने पर, देखिए x का मान, देखिए समीकरण तीन से x का मान निकालें तो समीकरण चार में रखना है, ठीक है, इस चीज को याद रखना, समीकरण तीन से निकालें फिर समीकरण तीन में नहीं रखना। तो देखिए यहाँ रख दिए, तो देखिए x का मान इसको रख दिए यहाँ इसके जगह पर, तो देखिए ये तीन तीन कट जाएगा, ठीक है, यानी इतना इसके जगह पर रख दिए x के जगह पर, देखिए, ठीक है।
तो देखिए ये माइनस छः, ये माइनस चार वाई, ये माइनस, तो देखिए ये माइनस माइनस जुड़ गया, माइनस पाँच वाई, ये माइनस, इसको इधर ले आए तो ये माइनस तो प्लस हो गया इधर आके, ठीक है। तो ये माइनस पाँच वाई बराबर पंद्रह, तो वाई बराबर देखिए माइनस पाँच इधर आया तो ये बट्टे में आ गया। देखिए माइनस नीचे से ऊपर कैसे जाता है ये पहले वीडियो में बता चुके हैं, ठीक है। यानी माइनस एक से इसको गुना कर देंगे और माइनस एक से इसको भी गुना कर देंगे तो माइनस ऊपर चला जाए, तो इस प्रकार माइनस ऊपर में लिखते हैं माइनस पंद्रह बट्टा पाँच। अब इसको काट दिए, तीन पचे पंद्रह, एक पचे पाँच, तो माइनस तीन बट्टा एक यानी कितना आ गया माइनस तीन, एक नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए y का मान समीकरण चार में रख दिए, अब जहाँ चाहे रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं, इसको बोल दें समीकरण पाँच, यहाँ भी रख सकते हैं, ठीक है। अब कोई भी समीकरण में रख सकते हैं, एक दो तीन चार में, तो देखिए समीकरण चार में रख दिए, तो देखिए y का मान समीकरण चार में रखने पर, तो चार में रख दिए, तो ये देखिए माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये तीन इधर आएगा, प्लस है तो इधर आके माइनस, तो यहाँ से देखिए तीन ये बट्टे में आएगा, तीन दूनी छः, एक्स बराबर कितना आ गया दो आ गया, ठीक है। अतः एक्स बराबर दो और वाई बराबर माइनस तीन दिए गए समीकरण युग्म का हल है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न में क्या बोला, कौन सा विधि अधिक उपयुक्त है, तो आपको जो अधिक उपयोगी लगा उसको लिख दीजिए, हमको ये अच्छा लगा तो ये लिखें, विलोपन विधि अधिक उपयुक्त है, यानी ये विधि हमको ज़्यादा अच्छा लगा, आपको अगर जो सुविधा लगे उसको लिख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।